हाई दोस्तों नमस्कार मैं आपका दोस्त सर्वेश मौर्य आज मौर्य और दुर्गा सब्तसती के बारे में खुलासा करने वाला हूँ तो आप लोग गवर कीजिएगा और विसेश रूप से घ्ञान दीजिएगा कि सही क्या है गलत क्या है उसके बाद आप कहीं भी दिल खोल कर डिबेट कर सकते हैं इस बात को जानने के बाद क्योंकि आज कल नौब धोदारा दुर्गा सब्तसती के बारे में उल्टा सीधा फैलाया जा रहा है और मौर्य बंस को राचस बताया जा रहा है आज उन लोग के लिए मैं बहुत ही मज़ेदारा और करारा जवाब लेके आया हूं चलिए सुनिए मौरी का सच जाने मौर्य बंस अलग है दुर्गा सब्तसती में जो है उसका संबंद मौर्य बंस से नहीं है जान ले सरी लोग नव बहुत दने गलत फैला रखा है उसकी स तता जाने सुरी बंसी जै मौर्य बंस जै समराच चनलुप मौर्य दुर्गा सब्तसती वर्डित असुरों का मौल छेत्र असुरों का मौल केंद्र मद्ध यूग में असीरिया कहा जाता था जो आजकल सीरिया तथा इराग है इसकी राजधानी उर्थी जो इराग के प्राचींतम नगर हैं महिशा सुर के बारे में भी अस्पष्ट लिखा है कि वह पाताल भारत की विपरीच छेत्र का निवासी था उसे चेतावनी भी दी गई थी कि यदि जीवित रहना चाहते हो तो पाताल लड़ जाओ यूँ प्रयात पाताल यदि जीवी तुमिच्छत दुर्गासप्त सती आठ बाई चब्वेश इसी अध्याय में स्लोक चार से छे असुनों के छेत्र तथा भारत के सीमावरती छेत किये गए हैं अब विवेचना करते हैं दुर्गासप्त दसी के मौर्य सब्द के बारे में कुछ अलपग्य नौबोध उस सब्द को आधार बनाकर मौरियों को राचस कहते फिरते हैं जबकि उसका पूरा नाम मौर्याह कालिके था जो मात्रेक सेनापती था ना कि कोई करने इसका मौरिय सामराज या भारतिय मौरियों से कोई संबंध स्थापित नहीं होता कि सिर्फ सापदिक समानता है जैसे कनक्नके सवगुनी माध्वकतः अधिकाए वहाए बवावराय जग उइपाए बवराय जैने जिस प्रकार से कनक का आर्थ सोना होता है वहीं दूस मौरे मुर, पाड़नी के अनुसार मौरे सब्द की उत्पत्ति मुर्धातु सब्द से हुई है, मौरकों का प्राचीन समय में असुरों का छेत्र माना जाता है, तथा यहां के निवासियों को आज भी मौरे मौरे के नाम से जाना जाता है, यही मौर सब्द संस्कृत में मौर हो जाता है मुर का अर्थ लोहा मौर मौर्चा के दो अर्थ हैं लोहे की सतय पर विकार या युद्ध छेत्र में लोहे के हथियारों से युद्ध होते हैं जंग के भी यही दो अर्थ हैं जंग सब्द के भी यही दो अर्थ हैं इस प्रकार अर्थ का अनर्थ बनाकर समाज को करने वाले लोग आय परिपक्व हैं जिनकी जानकारी का अस्तर कुछ भी नहीं है किन्तु उचल उचल कर दुनिया के सामने अपनी विद्वता दिखाते फिरते हैं ऐसे लोग को जूते बजाना चाहिए यह मैं नहीं कह रहा हूं यह समाज कह रहा है यह आज की सभ्यता कह रह आता जो भी समाज में भ्रम फैल आता है उसको तो जूते पढ़ने ही चाहिए चाहे कोई भी रहे उसको समाज से बहिस्कृत करना ही चाहिए और हां मौर जो है आज मैं आपको बहुत बड़ी जानकारी बताऊंगा यह तो बिज्ञान के हिसाब से और तथ्यों के और जाज मनुस्य होता है अर्था हम सभी एक ही परिवार से आते हैं एक पिता के कई पुत्र होते हैं तो उसके नाम से कोई ब्रामण कोई चत्री कोई वैसे कोई सूधर हो गया हलाकि सब मौर इवन से हैं सर्वस्रेश्ट सबका वर्ड है लेकिन अपने कर्मियों के अनुसार सब अधान हो जाएं उनको भी इसका जवाब देना पड़ेगा अखिर सूधर कहने का दुस्साहास कहां से किये अरे 1957 में कुछ लोग जो है कि मौरे टाइटल अपना लिए उसके मतलब यह थोड़ी हैं कि मौर इवन्स को आप सूधर कहोगे मौरे ऐसा ताकतवर चीज है जिसक समाच चिन है और बहुत ही माइने रखता यह प्रस्ण है जा फिर 22 भासाओं का ग्याता अपने समाज को अगे बढ़ाने के लिए कि मौरे वंस को क्यों चुना और किसी वंस को क्यों नहीं चुना तो वही बात है मित्रों समझ समझ की फेर है और कुछ नहीं सब बाप बननन सब अपने आपको बगवन बनना चाहते हैं सब अपने आपको ःष्ण साबित करना चाहते हैं इसी में समाज का बंट आथार हो रहा है चाहे ओ कोई भी सुध मित्रों मैं धंकी नहीं दे रहा हूं, एक सुझाव दे रहा हूं, चेतावनी भी भी नहीं दे रहा हूं, मैं आएक सुझाव परामस Rechts दे रहा हूं, जिसको आप मार्ड़ दर्סक भी कह सकते हो, चली मित्रो ठीक है आप लोगों ने ध्यान पूरोग सुना इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और ऐसे ही जानकारी में आप लोग के सामने प्रस्तुत करते रहूँगा और चाले के जी पर भी घुलासा करने वाला हूँ मैं वो ब्रामर थे या मोर थे उसके बहुत बड़ा प्रस्त में खड़ा करने वाला हूँ जो कि आप लोग तयार रहे उसका उत्तर देने के लिए धन्यवाद जै मोरिवंस जै हिंद बंदे मातरम जै स्री राम जै महाकाल नमो बुद्धाय जै स्री कृष्णा जै मोरिवंस जै अखंड भारत वर्ष जै नारी सक्ति जै भारत की धरती